देखिए, इस एरिया की हेल्थ ठीक रखने के लिए आपको एक्सरसाइज तो करनी ही पड़ेगी और एक हेल्दी बेबी के लिए और Jaldi pregnant hone ke liye आप ये दो एक्सरसाइज और ये एक टिप जरूर फॉलो करें। तो अगर एक्सरसाइज की बात करूं तो एक्सरसाइज जो आपको करनी चाहिए वो है, और दोस्तों मल आसना कुछ इस तरह से परफॉर्म करा जाता है और इस एक्सरसाइज को पुरुष और महिला दोनों को परफॉर्म करना चाहिए, क्योंकि इस एक्सरसाइज से आपके पेल्विक एरियाज की मसल स्ट्रॉन्ग बनती है और यहाँ ब्लड फ्लो इंक्रीज हो जाता है। अब देखिए, ब्लड फ्लो इंक्रीज होने से आपको कई तरह के फायदे होते हैं। पहला तो ये कि आपकी ओवरीज और यूट्रस की हेल्थ ठीक रहती है और दूसरा ये कि इस एक्सरसाइज से आपके शरीर से वेस्ट अच्छी तरह निकलता है, जिसकी वजह से ब्लड प्योरीफाई हो जाता है। तो इस एक्सरसाइज को आप 30 से 40 सेकंड परफॉर्म कर सकते हो और धीरे-धीरे इसका टाइम बढ़ा सकते हो। और एक चीज मैं आपको ये बताना भूल गया कि इस एक्सरसाइज से आपके लेग्स भी स्ट्रांग होते हैं। और दोस्तों, प्रेगनेंसी की जर्नी में लेग्स का स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है। इसके साथ ही आप कीगल एक्सरसाइज भी जरूर परफॉर्म करें और कीगल एक्सरसाइज पर मैंने वीडियो में आगे बात करी है। अभी पहले हम इस टिप पर बात कर लेते हैं जो है,
देखिए, ये है वो एरिया जहां पुरुष का जाता है और ये है वो पार्ट जहां टच करने से महिला सेटिस्फाई होती है और इसका नाम है क्लिटरस। और ये पार्ट रियल में कुछ ऐसा दिखाई देता है और इस पार्ट को टच करने से या फिर स्टिमुलेट करने से महिला सेटिस्फाई होती है। और इस पार्ट को टच करने से महिलाएं सेटिस्फाई इसलिए होती है क्योंकि दोस्तों ये बहुत सेंसिटिव होता है और इसके सेंसिटिव होने की वजह होती है सेंसरी नर्व एंडिंग्स। मतलब यहाँ कुछ इस तरह की नर्व एंडिंग्स होती हैं। और दोस्तों आपको दिख ही रहा होगा कि इसकी पोजीशन महिला के इस होल से जस्ट ऊपर होती है, जिसकी वजह से महिला पार्टनर के इस होल में यहाँ ऊपर वाला एरिया बहुत सेंसिटिव होता है और पुरुष पार्टनर को रिलेशन बनाते टाइम इस एरिया पर भी जरूर ध्यान देना चाहिए। और ये जो क्लिटरस की आप दो टांगे देख रहे हो, इसे हम क्रा कहते हैं और ये प्यूबिक बोन्स के पास यहाँ पर होती है, जिसकी वजह से महिला पार्टनर का ये एरिया भी सेंसिटिव होता है। तो दोस्तों मैंने आपको अभी तक महिला पार्टनर के इस एरिया में जितने भी पॉइंट्स के बारे में बताया है उन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखना और रिलेशन बनाते टाइम जरूर टच करना ताकि महिला सेटिस्फाई हो सके। अब देखिए, जब महिला सेटिस्फाई होती है तो दो चीज़ और होती हैं। पहली तो ये होती है कि महिला को पुरुष पार्टनर के साथ रोज़ रिलेशन बनाने का मन करता है और अगर महिला और पुरुष फ्रिक्वेंटली रिलेशन बनाएंगे तो महिला के प्रेग्नेंट होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। और सेटिस्फेक्शन की वजह से दूसरी चीज़ ये होती है कि महिला की यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट होती है और जिसकी वजह से पुरुष के स्पर्म्स को धक्का लगता है और वो अंडे तक आसानी से पहुंच पाते हैं, जिसकी वजह से प्रेग्नेंट होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं।
और दोस्तों कीगल एक्सरसाइजेस के बारे में जानने के लिए ये लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देखिए।